बोले बुट के पावर कपल कहे जाने वाले वरुन धावन और नताशा दलाल हाली में पैर्मिस्वन ने उन्हीं के घर एक मन्हीं परी में जर्म लिया है। हाली में वरुन और नताशा को अस्पिताल के बाहर स्पोर्ट किया जहां आक्टर ने अपने हाथ में बिट्या को लिया होगा अब इसी बीच वरुन और नताशा को लेकर खबरे आरी हैं कि वह अपना खुद का घर छोड़कर दूसरी घर में शिफ्ट हो रहे हैं हाला कि इस खबर से थोड़ी हरानी होना तो लाजमी है क्योंकि हर किसी के दिमाग में ये प्रश्न तो उठेगा ही कि बेजी के जनम की तुरंत बाद ही वो किराय के घर में क्यों चाहेगा लेकिन इन सब के बीच बता दे कि ये घर जिसका है वो कोई और नहीं बल्कि रुत कि घर में रहेंगे क्योंकि अभी उसमें खुद अभी रितिक रह रहे हैं लेकिन वो जल्द ही वो दूसरे घर में शिफ्ट हो जाएंगे हाला कि अभी तक इस पर कपल्स में कोई भी ऑफिशली अनांस्मेंट नहीं कि ये सिर्फ अफवाई ही है अब ये तो पता चलेगा तब जब खुद वरुन शिफ्ट करेंगे पता देए कि मीडिया रिपोर्स के खबरों के अनुस साथ वरुन ने मुंबाई के जुह इलाके में खर रेंट पर लिया है इस घर की बालकोनी से बहुत सुन्दर सी सी फेसिंग दिखाई देता है और जितना हमें पता चला है कि वरुन बहुत जल्द ही इस नए घर में शिफ्ट कर लेंगे लेकिन अभी तक सही डेट सामने नहीं आई है वैसे आपके गया रहा है क्या वरुन को अपनी घर से दूसरे घर में शिफ्ट करते हैं तो उनके नए पढ़ोसी होंगे अक्षे कुमार और साजित नाद्यावाल क्या ये वो सच में खिलाड़ी कुमार के पड़ोसी बनेंगे या पर ये सिर्फ हवा हवाई बाते हैं बताते चले कि जल्द ही वरुन शिफ्ट होने वाले हैं जांकारी के लिए बतारे कि वरुन धवन और नराशा दलाल अभी जूहू के एक अपार्टमेंट में रहते हैं लेकिन पारेंस बने के बाद अचानक से घर चींज करने का फैसला सभी के लिए काफी ही ज्यादा शॉकिंग हाला कि अभी तक इसके पीछे की वज़े तो साफ नहीं हुई है लेकिन कयास ये लगाए जाए है कि शायद बेदी से लिंक्ट हो कुछ या फी छोटा होने की बात ही पता चुलेंगा इसे आप किसके क्या रहे हैं कॉमेंट करके बताएगा इसी तमाम और नेटिस खबरों को जाने के लिए जड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे नेक्स अलाए